Lecture of the Harappan civilization. Uh, this is a part of class 12th book, and you would find the chapter, the first chapter, bricks, beads and bones. पांचों चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं और ये पांच चैप्टर्स में हमने आपके साथ डिस्कस किया है कि कैसे सील्स बनाया जाता था स्टीयराइट नाम का पत्थर से, जो एक सॉफ्ट पत्थर होता था, टेराकोटा नाम का, और सॉरी टेराकोटा से भी बनाया जाता था, मतलब मिट्टी से भी बनाया जाता था, क्ले से भी बनाया जाता था। हमने आपके साथ डिस्कस किया है कि कल्चर और सिविलाइजेशन के बीच में क्या फ़र्क है। हम आपके साथ ये भी साझा किए हैं कि कैसे the early Harappan civilization and the mature Harappan civilization, इन दोनों में कैसे बहुत ज़्यादा स्प्रेडिंग, ये सिविलाइजेशन कैसे कॉन्साइज अर्ली Harappan Civilization से एक बहुत बड़ा स्प्रेडिंग सिविलाइजेशन बन गया, बहुत ज़्यादा ज़्यादा आपका फैल गया। और ये देख रहे हैं कि एक सिविलाइजेशन से दूसरा सिविलाइजेशन में कितना ज़्यादा डिस्टेंस है। तो पहले जो सीन से चोलिस्तान की तरफ ये आपका चेंज दिखता है, जहाँ की अर्ली Harappan Civilization में सीन में सबसे ज़्यादा आपका अर्ली साइट्स दिखेगा, वहाँ ही मैच्योर Harappan Civilization में आपको चोलिस्तान में बहुत ज़्यादा साइट्स देखने को मिलता है। हमने आपको कुछ ये जो शॉर्ट्स फॉर्म दिया हुआ है, इस शॉर्ट्स फॉर्म के बारे में भी बात किए थे हम कि ये जो सी होता है इसको हम मिस इंटरप्रेट करते हैं सेंचुरी कह के, लेकिन इसका मतलब जो है वो है शीर्षा। शीर्षा मतलब है approximate, right. B C E, B P और सी ई आपको पता है। बी पी का मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट, मतलब आज से पहले, और बी सी का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, एंड आपका सी का मतलब होता है कॉमन एरा, राइट। तो आइए आ, देखते हैं, थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद आज का टॉपिक शुरू करते हैं। एग्रीकल्चर के बारे में हमने आपको बताया था कि जो टेराकोटा आ, आपका टेराकोटा का जो मॉडल है, राइट, वो हमें मिला है, राइट। तो चलिए देखते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन जो रिवाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, ओके। तो जो आपका चोलिस्तान और बनवाली है, यहाँ पर टेराकोटा मॉडल मिला था। किसका मिला था? ये जो आप प्लाव देख रहे हैं, ऑक्स देख रहे हैं, इस ऑक्स को यूज़ किया जाता था प्लाविंग में, राइट, और एग्रीकल्चर में। तो इसका जो टेराकोटा मॉडल मतलब क्ले मॉडल, ये हमें मिला है चोलिस्तान और बनवाली। बार बार रट लीजिए ये सारे इन्फॉर्मेशंस को। और आ जाते हैं का, कालीबंगन में। कालीबंगन में हमें जो मिला है वो है एक प्लाउड फील्ड मिला है, राइट। आर्कियोलॉजिकल एविडेंस में हमें जो सोरतु आपका सोरतुगाई है अफगानिस्तान में, वहाँ पर हमें जो मिला मिला है वो है कैनल का एविडेंस मिला है, right. So canal was used for the irrigation purpose और the water supply. अब आ जाते हैं कि उस वक्त आप देख रहे हैं, ये इमेज देख रहे हैं ना, ये ये सारा आप जो देख रहे हैं ये आपका जो मिक्स करने के लिए ये चीज़ को यूज़ किया जाता था, सैडल कॉर्न को, राइट। ओके, अब आते हैं कि जो आपका सिटी प्लानिंग था उसके बारे में हम बात कर चुके हैं आपके साथ। एक सिटाडेल होता था, एक अपर टाउन होता था, एक लोअर टाउन होता था, वर्ल्ड होता था, राइट। सिर्फ किसी किसी जगह पे सिर्फ सिटाडेल वर्ल्ड होता था, किसी किसी जगह पे आपका जो लोअर टाउन है वो भी वर्ल्ड होता था। प्लाइट ऑफ हड़प्पा, राइट, जो आपका हमारा जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे उसने पता लगाया, right, 1875 at that time actually at the later half of nineteen century. ये अलेक्जेंडर कनिंघम कौन थे? ये थे आपका जो डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। और उसने, उसने ढूंढ निकाला कि बहुत सारा जो ब्रिक है, बहुत सारा जो उस वक्त का कंपोज्ड आपका वेल रेशियो में जो ब्रिक बनाया जाता था, इसे हड़प्पा से चोरी किया गया, राइट। ये चोरी नहीं है actually, the local people use the brick for their own purposes, right. So we can say that the huge structures and the bricks were uh, not understood by the people the importance of their historical uh, events, right? And they took the bricks for their own purposes. For that reason, a number of bricks, even uh, it is said by Alexander Cunningham that uh, अगर हम ये ब्रिक्स को आप uh, एक जगह रखते हैं एक के बाद एक, तो ये हंड्रेड माइल्स तक मतलब जगह ले लेगा, राइट। तो इतना ज़्यादा ब्रिक उस जगह से गुम हो गया था, राइट। लेकिन ये मोहनजोदारो है, मोहनजोदारो में ऐसा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि मोहनजोदारो में कुछ मतलब घोस्टली और some you can say idioms were there, some people uh, believed that the place was haunted, so they did not visit the place so frequently. So somehow Mohenjo-daro was preserved, right? Okay. Uh, now we have also discussed that ये जो ड्रेनेज सिस्टम है वो जो बिछाया जाता था टाउन के अंदर, वो ग्रिड पैटर्न में यूज़ किया जाता था और इसे जो आपका टाउन है इसे बनाने से पहले बनाया जाता था, राइट, ड्रेनेज को। हम आर्किटेक्चर के बारे में बात कर चुके हैं। ये जो आर्किटेक्चर होता है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि पहले जो है वो बेस बनाया जाता था, आपका ड्रेन बनाया जाता था, उसके बाद घर बनाया जाता था और वेल स्ट्रक्चर्ड होता था। ये जो एंट्रेंस है आप देख रहे हैं, एंट्रेंस से आपका ये सिटिंग जो जगह है उसे देख नहीं पाते थे। घर में विंडोज़ होता था, राइट, लेकिन बहुत कम होता था।
Okay, और वेल का आपका यूज़ होता था उस वक्त, तो बाहर के लोग वेल में आके वाटर ले सकते थे, लेकिन ये डिस्कनेक्टेड था घर से, मतलब घर में आप नहीं आएंगे, सिर्फ आके वाटर लेके जा सकते हैं, right. So any passer by can have the water for them, but the problem is that if they enter the house they would not be able to see what other people are doing. Now light नहीं होता था घर के अंदर, तो ये जो आपका बीच में आप देख रहे हैं ये जगह, ये सिटिंग के तरह यूज़ किया जाता था और यहाँ पर जो रूफ होता था वो खुला हुआ होता था। So sunlight came through that common room, okay, that sitting room. And यहाँ पर कुकिंग भी किया जाता था। प्राइवेसी का मैटर बहुत ज़्यादा इशू था प्राइवेसी का, इसलिए घर के बाहर कोई, अ, आपका विंडो नहीं होता था एट that time. हमने आपको सिटाडेल के बारे में डिटेल्स में बताया था कि सिटाडेल में आपका ग्रेट बाथ मिलता है, आपको वेयर हाउस मिलता है, कुछ रिलीजियस, अ, स्तूपा एरिया। तो we can we can depict that probably at that time religious practices were there, right? And the great bath, by so many critics it is said that the great bath was used for some religious bath, okay. And warehouse were also in the, uh, citadel, all right. And we can also assume that probably there would be some administrative offices, because the officials were there definitely, because so many labor arrangement, labor mobilizing और प्रोडक्शन के लिए एडमिनिस्ट्रेटर तो होना ही होना है, टीचर होना चाहिए, ट्रेनर होना चाहिए, क्योंकि, अ, प्रोडक्ट अगर ठीक से बनाना, अ, किसी का एम है तो उसके लिए ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है। तो ट्रेडिंग उस वक्त होता था क्योंकि सील का यूज़ होता था। तो we can depict so many things, we can assume so many things, right. So I have discussed all these things in the first five lectures, four, four five lectures. So go there and please please watch the videos, right. Uh, मैंने आपको बताया था कि ये जो सोशल में जो डिफरेंशिएशन था, सोसाइटी में क्या क्लास डिवीजन था, तो ये कुछ एविडेंस से हमें पता चलता है, क्योंकि ब्यूरियल जो उस वक्त होता था, ब्यूरियल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस, अ, नहीं मिलता है, लेकिन हाँ कुछ कुछ जगह में हमें कुछ सिग्निफिकेंट चीज़ मिलता है, राइट। नॉर्मली वो लोग ब्यूरी करने के वक्त कुछ आइटम्स नहीं देते थे, लेकिन कुछ कुछ ब्यूरियल में हमें कुछ एसेंशियल थिंग्स मिल जाता है, और कुछ कुछ ब्यूरियल में हमें, अ, सेंट का बॉटल के टाइप का, राइट, कुछ पॉट्स भी मिलता है जो क्ले पॉट्स है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो परफ्यूम, ये जो scent, right, all these things were used by some luxurious people. So definitely there was class division, because अगर लेबर काम कर रहा है, कोई ब्रिक बना रहा है, उसके साथ एडमिनिस्ट्रेटर शायद यूटोपियन कंट्री की तरह एक जगह नहीं रहेंगे, right. So class division must be there. Luxurious products were produced. Uh, we know that beads, beads are used by the people as the ornament, right? ये देखिए बीड्स, बीड्स के बारे में हम बात कर चुके हैं आपके साथ कि जो बीड्स होता था उसको बनाने के लिए आपका स्टीएटाइट नाम का एक सॉफ्ट पत्थर का यूज़ किया जाता था, क्वार्ट्ज का यूज़ किया जाता था, क्रिस्टल का यूज़ किया जाता था, जिस पर का यूज़ किया जाता था, और कभी-कभी आपका ब्रोंज एंड गोल्ड का यूज़ किया जाता था। गोल्ड बहुत ज़्यादा रेयर था उस वक्त। ओके, आ जाते हैं आइडेंटिफाइंग सेंटर्स ऑफ प्रोडक्शन। हमने इसके बारे में भी थोड़ा बहुत बात आपके साथ कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में, जाइए देखिए, समझिए चीज़ों को, राइट। और आ, मेरे लिए जो कर सकते हैं आप एक ही चीज़ है, सब्सक्राइब कर सकते हैं, राइट, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Okay, that's why you can also give me back. Okay, strategies for producing materials, आज बात करते हैं कि कैसे इस मटेरियल्स को बनाया जाता था। ओके, आ जाते हैं आज के लेक्चर के पहली पार्ट में। तो पहली पार्ट में तो हम रिवाइज कर लिए जो हम पहले पढ़ चुके थे, आते हैं दूसरी पार्ट में, राइट। तो this is the second part, not the first one. Okay, as is obvious, a variety of materials was used for craft production. बहुत सारा चीज़ को यूज किया जाता था क्राफ्ट बनाने के लिए। While some such as clay were locally available. अब इस प्रोडक्ट बनाने के लिए जो चीज़ लगता था उसका कुछ तो मिल जाता था उस जगह में लोकली, राइट, कुछ रीजनल हमें मिल जाता था। लेकिन many such as stone, timber and metal had to be procured from outside the alluvial plain. कुछ कुछ चीज़ जैसे कि यहाँ कहा गया है कि कुछ चीज़ जैसे स्टोन एंड टिम्बर और कुछ मेटल, इन्हें बाहर से मंगाना पड़ता था। Okay, terracotta toy models of bullock cart suggest that this was one important means of transporting goods and people across land routes. मतलब हमें जो टेराकोटा का मॉडल मिलता है ना, जहाँ पर हमें मिलता है बुलॉक कार्ट्स, ये बुलॉक कार्ट्स क्या होगा, मतलब अगर आप बुलॉक कार्ट्स कभी नहीं देखे हैं तो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ बनाएंगे। अगर आप बुलॉक कार्ट के साथ अवेयर हैं तो भी तो आप बनाएंगे ना, कोई आर्टिस्ट क्या बनाएगा, बुलॉक कार्ट बनाएगा, मतलब उसको बुलॉक कार्ट के बारे में आइडिया है, राइट। तो हमें जो बुलॉक कार्ट मिलता है वो कहता है, सिंपली सिग्निफाई करता है कि उस वक्त शायद बुलॉक कार्ट होगा। अब बुलॉक कार्ट किस लिए लोग बनाएंगे, राइट। ट्रांसपोर्ट के लिए बनाएंगे, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो या आपका गुड्स ट्रांसपोर्ट हो, राइट। तो हम एज्यूम कर सकते हैं कि उस वक्त ट्रेड तो होता ही होता होगा, क्योंकि सील्स मिल रहा है, आपका टेराकोटा मॉडल मिल रहा है, तो it is final that at the time trade was there, trading was there. And even, uh, the seals were found in different places like Mohenjo-daro, right, Mesopotamia. So inside and outside trades were also there, and, uh, we know, we know that the Mesopotamians, uh, called the IVC people the Meluhha, right? So we would learn all these things, as well as coastal routes were also probably used. And ये भी हम कह सकते हैं कि उस वक्त शायद वाटरवे का भी यूज किया जाता था। वाटरवे कहाँ से? गुजरात, राइट, वो जो एरिया है कच्छ, इस जगह से शायद समुंदर को भी काम में लिया जाता था। Materials from the subcontinent and beyond. Now कहाँ कहाँ से चीज़ों को लाया जाता था कुछ प्रोडक्शन के लिए, देखते हैं। पहले हम तो पढ़ चुके हैं कि कुछ तो स्पेसिफिक जगह ही था जहाँ पर पर्टिकुलर थिंग्स को बनाया जाता था, राइट। यहाँ पर आप देखिए, these were specialized centers for making shell objects. Okay, now shell object बनाने के लिए कुछ स्पेसिफिक जगह थे, right, including bangles, ladles and inlay. Okay, तो ये जो आपका चीज़ बन रहा था ये बन रहा था चानूदर और लोथल में। ओके, now वहाँ से कहाँ जा रहा था? लार्ज अर्बन सेंटर में जा रहा था, मोहनजोदारो और हड़प्पा में। मतलब ये जो पार्ट हम पढ़ रहे थे तब हमने पढ़ चुके, हम पढ़ लिए हैं कि कैसे कुछ स्पेसिफिक जगह में कुछ स्पेसिफिक चीज़ों को बनाया जाता था। Now that was a practice of manufacturing the huge quantity of things. Even we can also say that the huge quantity of the bricks were also produced in a particular place or a number of particular places, and the places were dedicated for the only production of bricks, right? So बहुत ज़्यादा प्लानिंग करके काम करते थे। कुछ प्रोड्यूस करना है तो उसके लिए भी प्लानिंग होता था कि कहाँ प्रोड्यूस होगा, कैसे प्रोड्यूस होगा। बहुत अच्छे, अ, इंजीनियर थे, एडमिनिस्ट्रेटर थे उस वक्त, मैं तो कह सकता हूँ, दावे के साथ कह सकता हूँ। ओके, देखिए, अ, क्या हो रहा है अभी। Okay, for instance they established settlements such as Nageshwar and Balakot in areas where sales was available. जहाँ सेल मिलता था वहाँ पर नागेश्वर और बालाकोट में उन लोगों ने क्या किया, सेल ऑब्जेक्ट बनाना शुरू कर दिया। Other such sites were Shortugai in far off Afghanistan. Afghanistan के सोर्तुगाई में वो लोग क्या करते थे, near the best source of lapis lazuli.
Okay, so lapis lazuli, ये जो लैपिस लेजुली है ये है एक ब्लू स्टोन। तो आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है, इवन आपका डब्ल्यू बी सी एस इस साल में भी आया था वेस्ट बंगाल पब्लिक सर्विस का एग्जाम में, कि भाई लैपिस लजूली क्या है। ये लैपिस लजूली कुछ नहीं है भाई साहब, एक ब्लू स्टोन है और ये आपको मिलता है सोरतुघाई, जो अफगानिस्तान, प्रेजेंट है अफगानिस्तान में है, राइट। तो याद रखिए lapis lazuli Shortugai Afghanistan is nothing but a blue stone. Okay, alright. और ये जो लैपिस लजूली था ये बहुत हाईली वैल्यूड था, मतलब बहुत कीमत था इसका उस वक्त। And Lothal which was near sources of carnelian. Okay, so ये जो लोथल था ये आपका कार्नेलियन का सोर्स के बहुत करीब था। ओके, स्टीटाइट, स्टीटाइट कहाँ से मिल रहा है? अच्छा, ये कार्नेलियन कहाँ से मिल रहा था? ये कार्नेलियन मिल रहा था आपको भरूच से, जो गुजरात में है। और ये स्टीटाइट कहाँ से मिल रहा है? स्टीटाइट मिल रहा है आपका राजस्थान एंड नॉर्थ गुजरात से। एंड मेटल, मेटल कहाँ से मिल रहा है? मेटल मिल रहा है राजस्थान से। मतलब जहाँ पर जो चीज़ मिल रहा है वहाँ पर ही उसका मैन्युफैक्चर करो। बहुत मॉडर्न थिंकिंग है कि आपका ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भाई साहब बच जाएगा। तो इतना ज़्यादा समझदार लोग उस वक्त रहते थे, राइट। तो हमें तो सोच के बहुत मतलब अच्छा भी लग रहा है, और इस वक्त इतने दिन बाद भी हम मतलब इतने अच्छे से एग्जीक्यूट नहीं कर सकते काम को, कभी-कभी फेलियर देखते हैं तो वहाँ तो बहुत दुख होता है कि इतने दिन पहले ये लोग ये सब करके चले गए हैं और आज भी प्रॉब्लम हो रहा है लोगों को, right. Another strategy for procuring new materials may have been to send expedition to areas such as the Khetri region on Rajasthan for copper. मतलब वो लोग क्या करते थे, एक्सपेडिशन भी भेज देते थे भाई साहब, राजस्थान में भेज देते थे फॉर कॉपर, साउथ इंडिया चले जाते थे गोल्ड के लिए। मतलब डिफरेंट जगह से डिफरेंट चीज़ ला के अच्छा अच्छा चीज़ बनाओ, बेचो, पैसा कमाओ। तो यहाँ पर आपका ट्रेड हम देख रहे हैं, ट्रेड का प्रैक्टिस है, और अगर ट्रेड का प्रैक्टिस है तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर डिमांड भी है। अगर डिमांड है तो हम कह सकते हैं कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है। फाइनेंशियल अगर स्टेबिलिटी है तो हम कह सकते हैं कि इस फाइनेंस को मैनेज करने के लिए शायद वहाँ पर कुछ आपका एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी भी होगा, राइट। तो इतना कुछ हम समझ सकते हैं, राइट। इस कॉइन्स को कौन प्रोड्यूस करेगा? आपको क्या लगता है कॉइन्स कौन बनाता है? कोई रूलिंग क्लास बनाता है ना, तो यहाँ पर रूलर भी होगा। अगर रूलिंग क्लास नहीं है तो कौन डिसाइड करेगा कि कौन सा वैलिड कॉइन है, कौन सा वैलिड कॉइन नहीं है, right. So there was probably one uniformity, we can say that, we can assume that these ex-, uh, expeditions established communication with local communities. और ये जो एक्सपेडिशंस भेजा जाता था different parts of India and other parts of the world और एशिया, सेंट्रल एशिया, आ, ये लोग क्या करते थे, वहाँ पर जाके लोकल कम्युनिटी के साथ कम्युनिकेशन करते थे। Vocational finds, vocational finds of Harappan artifacts such as steatite microbeads in these areas are indications of such contact. हमें इंडिया के बाहर बहुत जगह में ये हड़प्पन जो बीड्स है, हड़प्पन जो स्टीएटाइट आपका सील है, इसे मिल, मिलते हुए देखा गया है। तो हम कह सकते हैं कि अगर बाहर मिल रहा है मतलब वो लोग तो जाते होंगे। और एक चीज़ हो सकता है कि शायद बाहर से भी लोग आते होंगे, कुछ एक तो था, तो दोनों भी हो सकता है, वो तो ट्रेड भी हो सकता है, right. Okay, there is evidence in the Khetri area for what archaeologist call the Ganeshwar Jodhpura culture. There is evidence in the Khetri area for what archaeologist call Ganeshwar Jodhpur culture with its distinctive non-Harappan pottery and an unusual wealth of copper objects. It is possible that inhabitants of this region supplied copper to Harappans. देखिए क्या कह रहा है कि शायद बाहर से सप्लाई भी होता था क्या कॉपर का, कहाँ पर, IVC में, मतलब सप्लाई चेन बहुत अच्छा बनाया गया था उस टाइम पे। Harappan civilization and West Asia, आप देख रहे हैं ये जो लोथल है, मतलब इस जगह में हमारा Harappan Civilization था, इसके साथ कहाँ कहाँ ट्रेड हो रहा है, कहाँ कहाँ चीज़ें जा रहा है, कहाँ कहाँ से चीज़ें आ रहा है। देखिए ये लोग जिसे मेलुहा कहते थे, मोसे, मोसे, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन के लोग, उसके साथ मेसोपोटामियन कितना दूर है, लेकिन उन लोगों का ट्रेड होता था। और ये जो आप देख रहे हैं दिलमून, मगन, ये सारे जगह में भी ट्रेड शायद होता था। ओके, और टूरान में भी शायद ट्रेड होता था। तो आप देख रहे हैं कि ये सारा जगह कनेक्टेड था, तो ये कनेक्शन तो था। कनेक्ट विथ डिस्टेंट लैंड्स, मतलब बहुत दूर दूर तक इन लोगों का कनेक्शन था। हम कहते हैं ना कि मेरा बहुत दूर दूर तक कनेक्शन है भाई, तो मतलब ये हुआ कि मेरा नहीं, इधर इधर IVC पीपल का बहुत दूर दूर तक कनेक्शन था। अब देख सकते हैं कि कहाँ पर है आपका मेलुहा और कहाँ पर है मेसोपोटामिया, तो दूर ही है, right. Recent archaeological find suggest that copper was also probably brought from Oman. Copper को लाया जाता था ओमान से भी, मतलब पहले तो याद रखो ये सारे चीज़, ये सारे चीज़ आने वाला है आपका एग्जाम में। तो आपका जो सप्लाई है कॉपर का, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कॉपर का सप्लाई आपका खेतरी एरिया में, राइट, जो खेतरी एरिया को, को क्या कहा जाता है, ये भी क्वेश्चन में आएगा कि what is the other name of the Khetri area, right, and the name given by the archaeologist. Now the Khetri area is also called Ganeshwar Jodhpur culture. Now Ganeshwar Jodhpur culture is nothing but the Khetri area, and they also supplied the copper to IVC people. And, uh, in this आपका part we also find that Oman people were also in trade of copper with the IVC people on the southeastern tip of the Arabian Peninsula. Peninsula. Chemical analysis have shown that both the Omani copper and Harappan artifacts have traces of nickel, suggesting a common origin. तो, अ, केमिकल टेस्ट कहता है कि ये जो हड़प्पन आपका कॉपर है और ये ओमान का कॉपर है, ओमानी कॉपर, इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी है। There are other traces of contact as well. कुछ अदर चीज़ भी हमें मिलता है जिसे हम कह सकते हैं कि हाँ कॉन्टैक्ट तो था। और डिस्टिंक्टिव टाइप ऑफ वेसल, ये आप वेसल देख रहे हैं ना, ऐसा वेसल देखे हैं कभी? लेकिन ऐसा एक वेसल मिला है, अ लार्ज हड़प्पन जार, एक बहुत बड़ा जार भी मिला है। ये वेसल मतलब ये जार है actually, okay, coated with thick layer of black clay, मतलब उसके अंदर जो था उसके अंदर एक ब्लैक क्ले का लेयर दिया हुआ था। तो हम क्या कह सकते हैं, स्पेशल कुछ होगा ना, स्पेशल कुछ होगा तभी तो स्पेशल चीज़ बनाएंगे उसको रखने के लिए, right. Such thick coating prevent the percolation of liquids. इससे क्या होता था, जो लिक्विड है ये लिक्विड लीक नहीं करता था। We do not know what was carried in these vessels. Water भी हो सकता है और एज I suppose previously कि सेंट भी हो सकता है, परफ्यूम भी हो सकता है, हमें पता ही नहीं है क्या है, राइट। चलिए आते हैं आगे बढ़ते हैं। But it is possible that Harappan exchange the contents of these vessels for Omani copper. हो सकता है कि ओमान से कॉपर तो लेते थे, एक्सचेंज में क्या देते थे, एक्सचेंज में कुछ इस जार में भर के देते थे, लेकिन ये जार में भर के ऐसा क्या देते थे कि जिसके बदले कॉपर मिल जाए, ये हमें पता नहीं है। शायद कुछ अच्छा चीज़ होगा, राइट, अच्छा नहीं है तो लोग क्यों लेंगे, ओके। तो देखते हैं, वैल्यूएबल चीज़ तो होगा ही होगा। Mesopotamian text datable to the third millennium BCE, जो मेसोपोटामियन का टेक्स्ट है वो शायद 3000 साल पुराना है। Refer to copper coming from a region called Magan. तो कॉपर कहाँ कहाँ से मिल रहा है भाई साहब? पहले खेतरी, खेतरी के बाद हमें कहाँ मिला? खेतरी के बाद हमें ओमान में मिला, ओमान के बाद हमें मगन में मिला। सो याद कर लीजिए, copper is equal to Khetri खेतरी के बाद हमें मिल रहा है ओमान, ओमान के बाद मगन। खेतरी, ओमान, मगन, ये तीन जगह में हमें अभी तक किसका पता चला? कॉपर का पता चला। Perhaps a name for Oman, ये जो मगन है शायद ये ओमान का ही और एक नेम है। तो ये अच्छा हो गया कि एक नेम कम याद करना पड़ेगा, लेकिन तीनों नाम को तो याद आपको रखना है। खेतरी, खेतरी को क्या कहते हैं? खेतरी का भी एक और नाम है, आप देख लीजिए इधर पर गणेश्वर जोधपुर कल्चर, तो गणेश्वर जोधपुर कल्चर का नाम है खेतरी, और ओमान का ही शायद और एक नाम है मगन, राइट। चलिए आते हैं उसके बाद। And interestingly enough, copper found at Mesopotamian sites also contain traces of nickel. तो मेसोपोटामिया में भी शायद जाता था ये copper. Okay, other archaeological find suggest of long distance contact include Harap, including Harappan seals, weight, dice and beads. ये तो हो गया कॉपर, कॉपर का बात। कॉपर छोड़ के बीड्स, डाइस और बीड्स, सील्स, ये सारे चीज़ बहुत सारी जगह में भी मिल चुका है। In this context it is worth noting that Mesopotamian text mentioning contact with regions named Dilmun. ये जो मेसोपोटामियन में जो टेक्स्ट हमें मिलता है वहाँ पर दिलमूर नाम का एक जगह का मेंशन किया गया है, और दिलमूर शायद एक आइलैंड है जो बहरीन में है, राइट। मगन, और ये मगन कौन सा जगह? मगन पहले ही बता दिया, मगन आपका ओमान को कहते हैं मगन, राइट। तो ये मगन ओमान का ही और एक नाम शायद है। और मेलुहा IVC कल्चर को कहते थे, तो उन लोगों का लैंग्वेज अलग था तो कुछ अपना ही नाम दे दिया उन लोगों ने। Possibly the Harappan region. They mention the products from Meluhha, मतलब IVC सिविलाइजेशन। कौन सा प्रोडक्ट्स जो मेसोपोटामिया के साथ ट्रेड होता था, जो मेसोपोटामियन टेक्स्ट में हमें मिलता है, carnelian, lapis lazuli, copper, gold and various varieties of wood, मतलब लकड़ी जाता था, कीमती लकड़ी, ऐसा लकड़ी नहीं, गोल्ड जाता था, कॉपर जाता था, लैपिस लजूली जाता था। और मेसोपोटामियन मीथ से, मेसोपोटामिया में एक मीथ मतलब कथा आता है जहाँ पर यह कहा जाता है, और जो मेलुहा के बारे में कहते हैं, may your bird be the Haja bird. ये हाजा बर्ड शायद पीकॉक को कहते हैं, राइट, हाजा बर्ड शायद पीकॉक को कहते हैं। May its call be heard in the royal palace, right. Now कुछ आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं कि ये जो हाजा बर्ड है ये नथिंग बट पीकॉक, राइट। ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या कर रहे हैं। Mesopotamian text refer to Meluhha as the land of seafarers. ये मेलुहा को वो लोग सी फेयरर के लैंड कहते थे। बिसाइड तो ये क्वेश्चन हो जाएगा कि who called the Harappan Harappan land as the land of seafarer? You have to answer that, uh, Mesopotamian people, right? Okay, seal, script and weight. Seal, चलिए थोड़ा सा शुरू करते हैं, इसको ख़त्म करेंगे अगली लेक्चर में। ये लेक्चर शायद थोड़ा बड़ा हो गया, राइट? तो चलिए शुरू करते हैं। अ, देखिए, पहला जो सील एंड आपका सीलिंग्स है, इसको ही पढ़ेंगे आज। Seals and sealings were used to facilitate long distance communication, right? Imagine a bag of goods being sent from one place to another. Its mouth was tied with rope and on the knot was fixed some wet clay on which one or more seals were pressed. Okay, leaving an impression. If the bag reached with its seal intact, it means that it had been temp-, uh, tampered with. The sealing also covered the identity of the sender. मतलब सीधा साधा ये कह रहा, कहना चाहते हैं कि जो सीलिंग का यूज़ होता था, सीलिंग मतलब ये सील को पहले तो भूल जाए कि जो आपका एज, uh, करेंसी यूज़ किया जाता वो इसके बाद नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर कह रहा है कि अगर स्टैम्प, सील और कुछ साइन का यूज़ किया जाए, जैसे कि हम आजकल के पोस्टल में, पोस्ट, पोस्टल डिपार्टमेंट में लेटर एनवेलप के ऊपर एक स्टैम्प देते हैं, राइट, खरीदना पड़ता है हमें स्टैम्प कार्ड, और ये पोस्टल स्टैम्प्स हम खरीद के उसके ऊपर पेस्ट कर देते हैं, मतलब क्या ये ऑथराइज्ड हो गया, राइट। तो ये लोग कह रहे हैं कि अगर कोई बैग आप भेजे और उसके ऊपर एक सील दे दे तो मतलब ये कहाँ से आ रहा है वो लोग समझ जाएंगे, इसका अथॉरिटी क्या है ये भी समझ जाएंगे हम, राइट, और इसका पर्पस क्या है वो भी समझ जाएंगे। तो Harappan Civilization में जब बाहर कुछ चीज़ें भेजा जाता था तो क्ले के ऊपर स्टैम्प का यूज़ किया जाता था, सील का यूज़ किया जाता था, राइट। क्यों किया जाता था? ताकि लोग पहचाने कि हाँ ये आपका Harappan Civilization से ही आ रहा है, राइट। तो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट था और बहुत पहले से ही ये सब हो रहा है जो आज हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे हम और गेस कर सकते हैं, एज्यूम कर सकते हैं कि अथॉरिटी तो होगा, अथॉरिटी नहीं होगा तो इस स्टैम्प का क्या वैल्यू है, राइट। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है तो उसका स्टैम्प का वैल्यू है, अगर आप स्टैम्प दे देते हैं आपका नाम का तो कोई वैल्यू नहीं है, अगर आप कोई अथॉरिटी नहीं है, राइट। तो शायद इतना तक आप समझ गए आज जो पढ़ाया है मैंने। हम्म, चलिए आज इतना ही, और जो नेक्स्ट लेक्चर होगा लेक्चर सेवेंथ, वहाँ पर डिस्कस करेंगे बाकी चैप्टर को, बाकी चैप्टर का जो हिस्सा है उसको। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कीजिए, लाइक तो करता ही है आप, करना ही है आपको, और शेयर कर दीजिए आपका और भी एस्पिरेंट्स दोस्तों के साथ। Bye bye, my name is AbirlalMukhopadhyay, meeting you in the my in my next video. Bye.